हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो इस लड्डू को देख के आपको कुछ याद आया? मेरी तो पूरी बचपन की यादें ताज़ा हो जाती हैं इस लड्डू को देखने के बाद। साल भर हम लोग स्कूल में 15 अगस्त और 26 जनवरी का इंतज़ार करते थे इन दो दो लड्डुओं के लिए, और शादी ब्याह का भी इंतज़ार बस इन लड्डुओं के लिए ही होता था। तो जिसने इस लड्डू को टेस्ट किया उसे बताने की ज़रूरत नहीं है कि ये लड्डू कितना टेस्टी होता है। खाने में तो बहुत ही टेस्टी होता है, बनाना भी बहुत ही आसान है, बहुत ही कम सामान में बन के तैयार हो जाता है। तो इन लड्डुओं को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक कप चने के बेसन का इस्तेमाल किया है। चने के बेसन में लड्डू का टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है और चने के बेसन को अच्छी तरह से छान लेना है ताकि इसमें बिल्कुल गुठलियाँ वगैरह ना रहे। एकदम मुलायम वाला जो चने का बेसन आता है वो अगर आप इस्तेमाल करेंगे इन लड्डुओं के लिए तो काफ़ी अच्छी बूंदी आपकी बनके तैयार होगी। और इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी करके ऐड करना है, इकट्ठा ढेर सारा पानी मत डालिए वरना आपके बेसन के घोल में गुठलियाँ पड़ सकती हैं। और अच्छी तरह से फेंट लेना है। अगर आपको बेसन की बूंदी एकदम फुली फुली और गोल गोल चाहिए तो यहीं पर आप एक पिंच खाने वाला सोडे का इस्तेमाल कर सकते हैं जिसे मीठा सोडा बोलते हैं। और आपको बूंदी कलरफुल चाहिए तो आप इसमें थोड़ा सा फूड कलर ऐड कर सकते हैं। अगर आपके पास फूड कलर नहीं है तो आप थोड़ी सी हल्दी का भी इस्तेमाल इसमें कर सकते हैं। हल्दी डालने से आपकी बूंदी का कलर थोड़ा पीला हो जाएगा, जो देखने में काफ़ी बढ़िया लगेगा। और अच्छी तरह से फेंट लेना है क्योंकि हमने इसमें खाने वाले सोडे का इस्तेमाल नहीं किया है, तो अच्छी तरह से फेंटेंगे तब भी आपकी बूंदी एकदम अच्छी गोल गोल बनके तैयार होगी। बूंदी के लिए बेसन का घोल बनाते समय आपको बहुत ध्यान से बनाना है। न बेसन का घोल बहुत पतला होना चाहिए न बहुत गाढ़ा होना चाहिए। बहुत पतला होगा तो तेल में जाते ही आपकी बूंदी फैल जाएगी और तेल सोख लेगी, और बहुत गाढ़ा होगा तो बूंदी आपकी चपटी चपटी कड़ी कड़ी बन के तैयार होगी और जल्दी बेसन का घोल छन्ने में से गिरेगा भी नहीं, आपको बनाने में मेहनत करनी पड़ेगी। तो बिल्कुल इस तरह का बेसन का घोल होना चाहिए। और ये है बूंदी छानने के लिए मैंने छन्ना ले रखा है। ये मार्केट में बड़ी आसानी से मिल जाता है, 130 या 40 रुपये का मिलता है। और इससे बूंदी बनाना बहुत ही आसान होता है, बिल्कुल भी मेहनत नहीं लगती है, थकावट नहीं महसूस होती है। और अगर आपके पास ये नहीं है तो आप चाहें तो घर में जो आप पूड़ी निकालने के लिए वो छेद वाला पलटा होता है उससे भी आप बेसन की बूंदी निकाल सकती हैं या फिर ग्रेटर से भी निकाल सकती हैं। लेकिन इससे आप निकालेंगे तो आपको बिल्कुल मेहनत नहीं करना पड़ेगा। और बेसन का घोल हमारा बिल्कुल तैयार है, इसे सबसे पहले चेक कर लेना है। तो चेक करने के लिए आपको तेल एकदम अच्छा गर्म कर लेना है, तेज़ आंच पर गर्म कर लेना है। जब आपका तेल एकदम अच्छा गर्म हो जाए तब उसी में आप एक से दो बूंद डालकर देखिए। जब बेसन का घोल इस तरह से फटाफट से ऊपर आ जाता है तो तेल अच्छा गर्म है। अब इसी अच्छे गर्म तेल में आपको इस तरह से जो बूंदी झारने वाला झरना है उसको थोड़ी सी ऊंचाई पर रखना है और ऊंचाई पर रख के आपको धीरे से बेसन का घोल इसमें डाल देना है। अपने आप जो बूंदी गिरेगी उसे गिरने देना है, बाकी आपको बिल्कुल हिलाना डुलाना नहीं। अगर आप थोड़ा भी हिलाते डुलाते हैं तो बेसन की बूंदी आपकी टेढ़ी मेढ़ी बनेगी, लेकिन जो इस तरह अपने आप बूंदी गिरेगी वो बिल्कुल गोल गोल गिरेगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बिल्कुल गोल गोल बूंदी बन रही है। थोड़ी सी मेहनत होती है लेकिन बूंदी आपकी एकदम परफेक्ट बन के तैयार होती है।
जब आप बेसन का घोल तेल में गिराते हैं तो आंच बहुत तेज़ होनी चाहिए, एकदम हाई फ्लेम पर हम इस काम को करेंगे। और जैसे ही सारी बूंदी तेल में गिर जाती है तब आंच को मध्यम कर देना है। मीडियम फ्लेम पर इसे पाँच से सात मिनट तक पकाना है। पाँच से सात मिनट तक पकाने के बाद आपकी बूंदी एकदम अच्छी तरह से पक जाएगी, थोड़ी सी हल्की सुनहरी हो जाएगी। और जैसे जैसे ये पकती है इसमें खुशबू बड़ी प्यारी सी उठने लगती है, वैसे ही लगता है कि हमारे घर में लड्डू बन चुका है। और इसी तरह से सारी बूंदी को इस तेल में गिरा लेना है और तेल में गिराने के बाद इसे इस तरह से चला चला कर पकाना है, उलट पलट कर। और अगर आपको अपने लड्डू का स्वाद बहुत ही स्वादिष्ट चाहिए तो आप घी में अगर बनाते हैं इन बूंदियों को तो आपके लड्डू का स्वाद बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार होगा। और अगर आपके पास घी नहीं है तो कोई बात नहीं है, आप इसे रिफाइंड तेल में भी बनाएंगे तो काफ़ी टेस्टी बन के तैयार होता है। तो बिल्कुल इस तरह से बनाना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरी बूंदियाँ एक भी टेढ़ी मेढ़ी नहीं बनी है, बिल्कुल गोल गोल बनी है। तो आप भी बिल्कुल इस तरह से बनाएंगे तो आपकी बूंदी भी एकदम इसी तरह से गोल गोल बनेगी। और इन बूंदियों को अब निकाल लेना है। और दूसरी बात, आपको इस बात का ध्यान देना है कि जिस छन्ने में आपने बूंदी निकाला था उसे फिर से धो के साफ़ कर लेना है। धो के साफ़ करेंगे तभी दोबारा आप जब बूंदी निकालेंगे तो आपकी बूंदी गोल गोल बन के तैयार होगी। तो थोड़ी सी मेहनत आपको करनी पड़ेगी, अगर आप थोड़ी सी मेहनत नहीं करते हैं तो आपकी बूंदी टेढ़ी मेढ़ी निकलेगी। घर पर बूंदी बनाना बहुत ही आसान है, बस कुछ बातों का ध्यान देकर आप बनाएंगे तो आपकी बूंदी मार्केट से भी अच्छी बन के तैयार होगी। और इन बूंदियों से आप चाहें तो रसीली मीठी बूंदी बना सकते हैं जो हम लोग प्रसाद वगैरह में चढ़ाते हैं, भोग लगाते हैं, या फिर आप चाहें तो इससे बूंदी रायता भी बना सकती हैं। काफ़ी आसान है बनाना और घर की बनी बूंदी के टेस्ट की बात ही अलग होती है। एक बार आप ज़रूर ट्राई करके देखिए। आप अगर घर पे बनाएंगे तो बाज़ार से मंगाना भूल जाएंगे। और इसी तरह से सारी बूंदियों को छान लेना है। जब सारी बूंदियाँ आपकी छान के हो जाए तो उन्हें इकट्ठा कर लीजिए। और यहाँ पर मैं आप लोगों को रेशियो भी बताती हूँ कि किस रेशियो से आप बूंदी का लड्डू बनाएंगे तो आपका लड्डू एकदम परफेक्ट बन के तैयार होगा। तो यहाँ पर देखिए मेरी छनी हुई बूंदी, ये केसरी रंग जो डाल के मैंने बनाया था, फूड कलर केसरी रंग का इस्तेमाल किया था, एक कप तैयार हुई है। और बिल्कुल उसी तरह से मैंने यहाँ पीला रंग डालकर एक कप तैयार कर लिया बूंदी। जब आपकी बूंदी दो कप है तो आपको एक कप चीनी का इस्तेमाल करना है और इन बूंदियों को अच्छी तरह से मिला लेना है। दो कलर की बूंदी रहती है तो लड्डू देखने में काफ़ी खूबसूरत और प्यारा लगता है। तो दो कप बूंदी पर मैंने एक कप चीनी का इस्तेमाल किया है। तो आप किसी भी बर्तन से चाहें तो बूंदियों को नाप सकते हैं। तो यहाँ पर एक कप चीनी है तो आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा पानी लेना है चाशनी बनाने के लिए। अगर इस तरह से आप चाशनी बनाते हैं, बूंदी को नापते हैं तो आपकी एकदम परफेक्ट चाशनी भी बनेगी और आपका जो लड्डू है वो भी परफेक्ट बनेगा।
laddu के लिए चाशनी तैयार करते समय आपको इसी बात का खास ध्यान देना है कि जिस बर्तन से आप बूंदी को नापते हैं उसी बर्तन से आपको चीनी को भी नापना है। और जब चीनी और पानी एक दूसरे में इस तरह से घुल जाए तब आप इसमें थोड़ा सा इलायची का पाउडर डाल दीजिए और अगर आपके पास केसर के धागे हों तो इसे भी डाल दीजिए। इससे टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है और लुक भी काफ़ी अच्छा आता है। और अब इस चीनी की चाशनी को बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, बस थोड़ा सा गाढ़ा करना है। जैसे कि हम लोग गुलाब जामुन वगैरह के लिए चाशनी बनाते हैं, बिल्कुल उसी तरह की चाशनी तैयार करना है। या फिर दो हाथों के बीच में आप चिपका के देखिए, दो उंगलियों के बीच में अगर हल्की सी चिपचिपाहट हो जाती है, थोड़ी सी गाढ़ी हो जाती है तो बस उतना ही पकाना है। और जब इस तरह से आपकी चाशनी थोड़ी सी गाढ़ी हो जाए तब यहाँ पर जो बूंदी आपकी तैयार है उसे इसमें डाल देना है। और बूंदी डालने के बाद कम से कम पाँच से सात मिनट तक आपको मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसे पकाना है। जिस प्रकार मैंने आप लोगों को बूंदी चीनी पानी का रेशियो बताया है, अगर उस हिसाब से आप चीनी पानी और बूंदी लेते हैं तो आपको बहुत मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। जैसे ही आपकी हल्की सी चाशनी थोड़ी सी मोटी होती है और आप बूंदी डाल देते हैं तो घड़ी देख के आप पाँच से सात मिनट तक आप इस बूंदी को चाशनी में पकाएंगे मीडियम टू लो फ्लेम पर, तो आपकी बूंदी एकदम laddu के लिए परफेक्ट बन के तैयार हो जाएगी। आपको कुछ चेक करने की ज़रूरत नहीं है। तो बिल्कुल इसी तरह से कभी तेज़ या फिर मध्यम आंच करके आपको पका लेना है अच्छी तरह से। अच्छी तरह से पकाने के बाद जो आपकी बूंदी है पूरी अच्छी तरह से चाशनी को सोख लेती है और वो वाले जो laddu आपके बनके तैयार होते हैं बिल्कुल गोल गोल और एकदम रस भरे बनके तैयार होते हैं, जो खाने में काफ़ी टेस्ट लगते हैं। यहाँ पर चीनी आप अपने अनुसार घटा बढ़ा सकते हैं, लेकिन जितनी चीनी मैंने आपको बताई है उससे आपका laddu जो है एकदम मीडियम मीठा बनेगा, न ज़्यादा बहुत मीठा बनेगा न ज़्यादा कम मीठा बनेगा। तो अगर आपको इससे मीठा चाहिए तो आप चीनी को बढ़ा भी सकते हैं और इससे कम चाहिए तो आप घटा भी सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए पाँच से सात मिनट तक पकाने के बाद बूंदी बिल्कुल तैयार है। अब इसे ढक के छोड़ देना है 20 से 25 मिनट के लिए, ताकि अच्छी तरह से बूंदी रस भी सोख ले और जो इसमें की भाप होती है उसे भी अच्छी तरह से सोख के बूंदी काफ़ी नरम हो जाती है। इस तरह से नरम बूंदी से आप laddu बनाते हैं तो आपके laddu बहुत ज़्यादा दिन तक नरम रहते हैं, वो सूखते नहीं हैं, सख्त नहीं होते हैं। और अगर आपको कोई ड्राई फ्रूट पसंद है तो आप यहीं पर उसे कट के कट करके डाल सकती हैं, जैसे कि आप तरबूज के बीज वगैरह पसंद करती हैं इसमें तो उसे भी डाल सकती हैं। लेकिन अगर आप कुछ भी नहीं डालती हैं तो बेसन का एक अपना अलग स्वाद होता है। आ, बिना कुछ डाले ही अगर आप इस तरह से बेसन के laddu बनाती हैं तो काफ़ी अच्छे और टेस्टी बन के तैयार होते हैं। तो यहाँ पर इस तरह से थोड़ा-थोड़ा बूंदी को उठाना है और दोनों हाथ के बीच में रख के इस तरह से बस हल्के से आप दबा देंगी तो आपके laddu एकदम परफेक्ट और अच्छे बन के तैयार होंगे। तो जो रेशियो मैंने आपको बताया है, अगर उस रेशियो से आप laddu बनाती हैं तो आपके laddu बिल्कुल इस तरह से बन के तैयार होंगे। अगर इससे थोड़ा भी आपको फ़र्क पड़ता है, मान लीजिए आप बूंदी की laddu जब आप बना रही हैं और laddu बंद नहीं रहे हैं, वो बिखर जा रहे हैं तो समझ लीजिए कि आपकी जो चाशनी है वो पतली रह चुकी है। तो आप फिर से चाहें तो उसे गैस पर दो तीन मिनट गर्म करके और ठंडा करके बनाएंगी तो आपकी चाशनी परफेक्ट हो जाती है। कभी-कभी क्या होता है कि बूंदी कड़ी हो जाती है, लड्डू बहुत गर्म रहते हैं, बनते नहीं हैं और तभी बूंदी बिखर जाती है। तो उस केस में ऐसा होता है कि जो आपकी चाशनी है कड़ी रह गई है। अगर आपकी चाशनी इस तरह से कड़ी अगर हो जाती है, आपको लगता है कि चाशनी कड़ी है, तो बस दो से तीन चम्मच उसमें पानी डाल दीजिए और पानी डाल के फिर से गैस की आंच पर पका लीजिए और पकाने के बाद आप लड्डू बनाएंगे तो आपके लड्डू अच्छे बन के तैयार होंगे। लेकिन जो रेशियो मैंने बताया है अगर उस हिसाब से आप बनाते हैं तो आपके बूंदी के लड्डू ना ही कड़े बनेंगे और ना ही नरम बनेंगे। तो यहाँ पे आप देख ही सकते हैं बिल्कुल मार्केट से भी अच्छे प्यारे लड्डू मेरे बन के तैयार हुए हैं। आप चाहें तो घर में इसे ट्राई कर सकते हैं, बना के देख सकते हैं, बिल्कुल मार्केट से भी अच्छे आपके लड्डू बन के तैयार होंगे। लड्डू में से बहुत ही प्यारी सी खुशबू उठ रही है, मन कर रहा है कि अभी खा लूँ, लेकिन इन लड्डुओं को खाने का असली मज़ा होता है बनाने से दो चार दिन के बाद या फिर एक हफ्ते के बाद खाते हैं तो खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। और इन लड्डुओं को बना के आप रख सकते हैं आराम से दस से पंद्रह दिन के लिए। अगर ठंड का मौसम है तो ये एक महीने भी आराम से चल जाते हैं और ज़्यादा गर्मी का मौसम है तो पंद्रह दिन तो आराम से ही चल जाते हैं। और खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं, आपको बताने की ज़रूरत नहीं है जिन्होंने इन लड्डुओं को खाया है। और बनाना तो आप देख ही रहे हैं कि बहुत ही आसान है। अगर आपके घर में कुछ भी नहीं है, बेसन है और चीनी है, रिफाइंड तेल है, तो आप आराम से इसे बना सकती हैं। बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही टेस्टी है। तो उम्मीद है कि आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलिए। कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। तो मैं आप लोगों से मिलती हूँ फिर किसी अगली नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। और इन लड्डुओं को आप चाहें तो लक्ष्मी पूजा, रक्षाबंधन किसी भी त्यौहार पे बना सकते हैं और वैसे भी अगर आपका खाने का मन कर रहा है तो आप इसे घर पे बना के खा सकते हैं।